हेलो दोस्तों, मैं केशव आपके सामने एक नई वीडियो लाया हूँ daytodayenglishsentences की। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे कि टाइम टू टाइम आपको मेरे अपडेट मिलते हैं। तो शुरू करते हैं। आपका पहला सेंटेंस है, क्या तुम जानते हो? इसे आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Do you know. आपका अगला सेंटेंस है, आप जानते हैं क्या? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Do you know. आपका अगला सेंटेंस है, क्या आप उनका पता जानते हैं? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Do you know his address. आपका अगला सेंटेंस है, चोट तो नहीं आई है? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Hope you have not got hurt. आपका अगला सेंटेंस है, क्या आप नाराज हैं? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Are you annoyed. आपका अगला सेंटेंस है, क्या आप बाजार जा रहे हैं? इसको आप इंग्लिश में ऐसे बोल सकते हैं, are you going to the market. आपका अगला सेंटेंस है, क्या टमाटर ताजे हैं? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Are the tomato are the tomatoes fresh. आपका अगला सेंटेंस है, क्या उसने तुम्हारा मकान देखा है? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Has he seen your house. आपका अगला सेंटेंस है, क्या वह आपको जानता था? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Did he know you. आपका अगला सेंटेंस है, क्या आपने दवा ली? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Have you taken the medicine. आपका अगला सेंटेंस है, कुछ मिला तुम्हें क्या? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Did you get something. आपका अगला सेंटेंस है, सब ठीक ठाक है? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Is everything fine. आपका अगला सेंटेंस है, क्या यह सच है? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Is it true. आपका अगला सेंटेंस है, क्या वह आपको जानती है? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Does does she know you. आपका अगला सेंटेंस है, क्या अब मैं घर जाऊं? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? May I go home now. आपका अगला सेंटेंस है, क्या हम पत्रिका आपके लिए मंगवा दें? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Do we get magazine for you. आपका अगला सेंटेंस है, आप एक कृपा करेंगे? इसको आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हैं? Will you do will you do me a favour? आपका आपका अगला सेंटेंस है, आप सैर करने चलेंगे। इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Will you go for a walk? आपका अगला सेंटेंस है, क्या यह बस मद्रासी होटल रुकेगी? आप आप इसे इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Will this bus stop at Madrasi hotel? आपका अगला सेंटेंस है, क्या उससे मिलने जाऊं? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Should I visit him or her? आपका अगला सेंटेंस है, क्या तुम एक दिन नहीं रह सकते? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Can you not stay for a day? आपका अगला सेंटेंस है, क्या तुम अपनी पुस्तक एक सप्ताह एक सप्ताह के लिए दे सकते हो? इसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Can you not lend me you your book for a week? आपका अगला सेंटेंस है, क्या मैं प्रकाश वीर से मिल सकता हूँ? आपका, आप इसे इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Can I see Mister Prakash Veer? आपका।